भारतीय रेलवे में broad gauge, metre gauge, narrow gauge और standard gauge क्या है? रेलवे हर किसी की जिंदगी में अहम भूमिका निभाता है। भारतीय रेलवे दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। ज्यादातर लोग इसी से सफर करते हैं। यह परिवहन का सबसे अच्छा और आरामदायक माध्यम है। लेकिन क्या आपने गौर किया है कि भारतीय रेलवे की कुछ पटरियां चौड़ी होती हैं और कुछ नहीं? ऐसा क्यों है? इसके पीछे क्या कारण है? आइए इस video के जरिए जानें कि इन पटरियों में अंतर क्यों होता है और इन्हें किस नाम से जाना जाता है। रेल गेज क्या है? रेलवे ट्रैक का गेज दो पटरियों के अंदरूनी किनारों के बीच एक स्पष्ट न्यूनतम ऊर्ध्वाधर दूरी है, जिसे रेलवे गेज कहा जाता है। यानी किसी भी रेलवे रूट पर दो पटरियों के बीच की दूरी को रेलवे गेज के रूप में जाना जाता है। दुनिया के लगभग 50 प्रतिशत रेलवे 1435 मिलीमीटर के मानक गेज का उपयोग करते हैं। भारत में चार प्रकार के रेलवे गेज का उपयोग किया जाता है: broad gauge, metre gauge, narrow gauge और standard gauge. आइए इनका अध्ययन करें। Broad gauge. Broad gauge को वाइड गेज या बड़ी लाइन भी कहा जाता है। इन रेलवे गेज में दो पटरियों के बीच की दूरी 1676 मिलीमीटर होती है। भारत में निर्मित पहली रेलवे लाइन बोरी बंदर से ठाणे तक Broad Gauge लाइन थी। Broad Gauge रेलवे का उपयोग बंदरगाहों पर क्रेन आदि के लिए भी किया जाता है। इससे बेहतर स्थिरता मिलती है और ये पतले गेज से भी बेहतर होते हैं। Metre Gauge. दोनों पटरियों के बीच की दूरी 1000 मिलीमीटर है। लागत कम करने के लिए Metre Gauge लाइनें बनाई गईं। Narrow Gauge. छोटे गेज को Narrow Gauge या छोटी लाइन कहा जाता है। Narrow Gauge रेलवे वह रेलवे ट्रैक है जिसमें दो ट्रैक के बीच की दूरी सात सौ बासठ मिलीमीटर या 610 मिलीमीटर होती है। Narrow Gauge पहाड़ी इलाकों में बनाया जाता है। दार्जिलिंग माउंटेन रेलवे को 24 जुलाई 2008 को यूनेस्को की विश्व धरोहर घोषित किया गया था। कालका शिमला रेलवे भी बहुत लोकप्रिय है। Standard gauge. इस रेलवे गेज में दो पटरियों के बीच की दूरी 1435 मिलीमीटर है। 2010 तक भारत में एकमात्र मानक गेज लाइन कोलकाता ट्राम प्रणाली थी। भारत में मानक गेज का उपयोग केवल मेट्रो, मोनोरेल और ट्राम जैसी शहरी रेल पारगमन प्रणालियों के लिए किया जाता है। video पसंद आया है तो प्लीज video को लाइक एंड शेयर करें। अगर आप यह video YouTube पर देख रहे हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप यह video Facebook पर देख रहे हैं तो कृपया हमारे पेज को फॉलो करें। हम अगले video में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए अलविदा और अपना ख्याल रखें।